हेलो एवरीवन, मेरा नाम है डॉक्टर Mohd Kashif और आज की इस वीडियो के ज़रिए हम बात करेंगे चार ऐसी चीज़ों के बारे में, चार ऐसे खानों के बारे में कि जिसको stroke के पेशेंट जिनका cholesterol का लेवल बहुत हाई रहता है या नॉर्मल लोग जिनको stroke का कोई एपिसोड नहीं है, जिनको कोई paralysis भी नहीं है, लेकिन उनका cholesterol लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ा रहता है, तो किस तरह के फूड्स है वो अपने cholesterol लेवल को मेंटेन कर सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं stroke की। तो stroke जैसे कि आप जानते हैं कि दो तरह का होता है कि एक होता है Ischemic Stroke, दूसरा होता है Hemorrhagic Stroke. इस्कीमिक जो stroke है वो किसी clot की वजह से होता है, जिसकी सबसे ज़्यादा जो रिस्पॉन्सिबल एक चीज़ होती है वो है cholesterol लेवल, और एक है आपका हेमरेजिक जो नस फटने से होता है। तो जो आपका cholesterol वाला है, एक सबसे ज़्यादा पेशेंट को ये रहता है कि उनके cholesterol का लेवल बहुत ज़्यादा हाई बन गया, हाई चला गया, जिस वजह से जो उनकी नसें होती हैं वो cholesterol जाके उसमें जम जाता है और उनका जो ल्यूमन है, एक ज़रा एक तरह से जो उनकी नसों की चौड़ाई है वो कम हो जाती है। अब नसों की चौड़ाई अगर कम है तो जो ब्लड का फ्लो brain तक पहुंचना था वो कहीं ना कहीं कम हो जाता है। तो किस तरह से, किस तरह के फूड से जो stroke के पेशेंट हैं जिनके cholesterol का लेवल बहुत हाई है या नॉर्मल अगर लोग भी हैं, किस तरह से वो चार तरीक़ों से या चार खानों से अपने cholesterol के लेवल को मेंटेन कर सकते हैं, लो कर सकते हैं। तो आज इस वीडियो के ज़रिए मैं चार ऐसी चीज़ें आपको बताता हूँ। देखिए, सबसे पहली जो चीज़ है वो है आपका Garlic यानी लहसुन। लहसुन के ज़रिए जो है आप कहीं ना कहीं अपने जो cholesterol का लेवल है उसको कम कर सकते हैं। कई उसमें ऐसे एंटीऑक्सीडेंट मिलते हैं जो आपके cholesterol लेवल को बहुत लो करते हैं। दूसरा जो हमारा फूड है वो है हमारा टर्मेरिक। टर्मेरिक यानी आपकी जो कच्ची हल्दी एक तरह से होती है, आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आप जब उसका इस्तेमाल करते हैं तो कहीं ना कहीं आप अपने cholesterol लेवल को कम कर सकते हैं, जिसके ज़रिए क्या होगा कि आपका जो भी एपिसोड है या अगर stroke के पेशेंट हैं तो कहीं ना कहीं उनको फर्दर जो stroke आने के चांसेस होते हैं या उनकी कंडीशन बिगड़ने के चांसेस होते हैं, तो अपने cholesterol के लेवल को मेंटेन करके कहीं ना कहीं वो अपने जो अनदर एपिसोड्स हैं stroke के उसको रोक सकते हैं। या अगर जो पेशेंट हैं या जो ऐसे नॉर्मल लोग भी हैं जिनके cholesterol का लेवल बहुत हाई रहता है, वो भी अपने cholesterol लेवल को कम कर सकते हैं, लो कर सकते हैं या मेंटेन कर सकते हैं। तीसरी चीज़ जो हमारे पास है वो है नट्स। नट्स यानी बादाम मार्केट में आपने देखे होंगे, तो आप कहीं ना कहीं बादाम का इस्तेमाल करके भी अपने cholesterol के लेवल को कम कर सकते हैं। आप बहुत ज़्यादा ऐसे ड्राई फ्रूट्स खाने वाले हैं तो कोशिश करिए कि आप नट्स का इस्तेमाल करना शुरू करिए, क्योंकि जब आप नट्स का इस्तेमाल करते हैं तो उससे आपका cholesterol का लेवल मेंटेन बना रहता है, कोई उतने ज़्यादा, अ, इंक्रीज़ यानी बहुत ज़्यादा ऐसे बढ़ता नहीं है cholesterol का लेवल। तो जितने हमारे पेशेंट हैं या पेशेंट नहीं भी हैं जिनका cholesterol लेवल बढ़ा रहता है, तो वो कोशिश करें कि अपनी डाइट में नट्स को शामिल करें। चौथा जो पॉइंट है या चौथी जो चीज़ है, जो फूड है, वो है आपका सोयाबीन के सीड्स। सोयाबीन आपने नॉर्मली देखा होगा, आम भाषा में उसे टोफू भी कहते हैं। तो आप कोशिश करिए जिन लोगों का cholesterol लेवल बहुत हाई रहता है कि वो अपनी डाइट में कहीं ना कहीं सोयाबीन के सीड्स को शामिल करें।
आप उन्हें बॉईल करके खा सकते हैं या आप उनको जो है पानी में भिगो के एक रात के लिए तब भी उसका सुबह में सेवन कर सकते हैं। अब इन चार चीज़ों को लेने का सीधा फ़ायदा यही होता है कि आपका जो cholesterol लेवल बहुत हाई जा रहा था, कहीं ना कहीं वो आपका मेंटेन होना शुरू हो जाएगा। आप प्रॉपर डाइट भी लेने लगेंगे, आपके शरीर को सही मात्रा में प्रोटीन भी मिलने लगेगा। तो जितने हमारे पेशेंट होते हैं, हम उनसे अक्सर अपने ओपीडी में भी इस बात को कहते हैं, समझाते हैं कि आपको किस तरह का फूड लेना चाहिए। फिर भी आपका कोई सवाल है, आप पूछना चाहते हैं कि और क्या तरीके हैं जिनसे आप अपने cholesterol लेवल को ठीक कर सकते हैं या stroke के पेशेंट हैं वो कुछ हमसे पूछना चाहते हैं, तो नीचे हमारे नंबर्स दिए जा रहे हैं, आप हमसे कभी भी कनेक्ट कर सकते हैं, हमसे कभी भी बात कर सकते हैं। धन्यवाद।